Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. हमने पिछले वीडियो में python में GUIs बनाना सीखा था using a library called tkinter। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग उसी को थोड़ा एक्सटेंड करेंगे और जो भी हमने लास्ट वीडियो में सीखा था उसको यूज़ करके एक छोटा सा बट यूज़फुल एप्लीकेशन बनाएंगे। हमारे एप्लीकेशन का नाम है वॉलपेपर व्यूअर। सो एक छोटा सा एप्लीकेशन है जहाँ पे आपके फोल्डर के अंदर जितने भी इमेजेस हैं हम सबको ब्राउज करेंगे और डिस्प्ले करेंगे ऑन our application. सो पहली बार में पहला इमेज लोड होगा, नेक्स्ट पे क्लिक करने पे दूसरा, फिर तीसरा, फिर सो ऑन। ठीक है, तो ये हम लोगों को बनाना है यूजिंग tkinter. सो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है और आपको tkinter नहीं आता तो I would first recommend कि आप जाओ और वो वीडियो देखो, तो फिर आपको ये वीडियो बहुत ईजी लगेगा। ठीक है, now let's start the video.
So let me first show you the demo. Screen पर ये छोटा सा डेमो ऐप है। uh, मेरे फोल्डर में सिर्फ तीन ही इमेजेस थी, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा ब्राउज करेगा, it's okay, कोई फर्क नहीं पड़ता। सो, ये तीन इमेजेस हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करने पे नेक्स्ट इमेज लोड हुआ, फिर से नेक्स्ट पे करने पे नेक्स्ट, और फिर जैसे ही मैंने नेक्स्ट पे क्लिक किया तो वो रोटेट करके वापस फर्स्ट इमेज पे आ गया और ये सर्कल चलता रहेगा। ठीक है, तो ये एप्लीकेशन हमें बनाना है एंड will try कि gui थोड़ा और अच्छा लगे। ठीक है, सो, मैंने सबसे पहले क्या किया है, एक नया फाइल बना लिया, Python file by the name of wallpaper viewer dot P Y. Also अगर आप नोटिस करो तो मेरे प्रोजेक्ट फोल्डर में वॉलपेपर्स बोल करके एक फोल्डर है जिसके अंदर तीन इमेजेस हैं। ये पहला इमेज है, ये दूसरा और ये तीसरा। ठीक है, तो हमें एक ऐसा एप्लीकेशन बनाना है जो वॉलपेपर्स फोल्डर के अंदर घुसेगा और जितने भी इमेजेस हैं सबको लोड करेगा, तीन हो या तीन हजार हो, वो सबको लोड करेगा और सबको नेक्स्ट के क्लिक पे शो करेगा। ठीक है, ये हमें बनाना है। तो बिल्कुल पिछले बार जैसा ही कोड होगा। हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, थोड़ा सा ui बना लेते हैं, उसके बाद हम लोग आगे मूव करेंगे। फॉर that आपको सबसे पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा tkinter से ऑल the classes. Also हमें यहाँ पे इमेजेस को लोड करना है, तो हम लिखेंगे from P I L import image T K and image. अब यहां से हम लोग कोडिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम लोग एक रूट ऑब्जेक्ट बनाएंगे tk क्लास का और हम लिखेंगे रूट डॉट मेन लूप। इतने से हमारा gui रेडी हो जाएगा। Let me quickly show it to you. अगर हम इसको रन करते हैं, ये रहा गाइस हमारा gui. ठीक है, मैं इसका साइज फिक्स कर रहा हूँ। ऑल्सो uh, मैं टाइटल चेंज कर रहा हूँ। So I would write root dot title and I would write wallpaper viewer.
Uh, इसके बाद मैं इसका ज्योमेट्री सेट करता हूँ। ज्योमेट्री हम लोग रख लेंगे two hundred x three fifty या फोर हंड्रेड। चलिए इसको टू फिफ्टी कर लेते हैं और अब देखते हैं कैसा दिखाई दे रहा है ये। हाँ, ऐसा दिखाई दे रहा है और हम लोग इतने साइज का ही हमारा ऐप चलेगा, ठीक है। बैकग्राउंड में हम लोग ये कर सकते हैं कि ब्लैक कर दें background, root dot configure background black, ठीक है। और एक बार फिर से रन करके देखते हैं। हाँ, लाइक this. यहाँ पर if you want आप ऊपर एक लेबल डाल सकते हो वॉलपेपर व्यूअर, बट ठीक है हम लोग डायरेक्टली इमेजेस शो करेंगे। अब देखो यहाँ से मेन काम स्टार्ट होता है। आपको क्या करना है सबसे पहले, जैसा मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिखाया था कि एक सिंगल इमेज को लोड कैसे किया जाता है, सेम वही चीज करेंगे, बट इस बार हम लोग लूप में करेंगे। लूप कितनी बार चलेगा? जितने इमेजेस हमारे फोल्डर के अंदर है, ठीक है। सो देखो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ऊपर जाएंगे और हम लोग इंपोर्ट करेंगे O S module. O S module use करके आप फाइल्स और फोल्डर्स के अंदर नेविगेट कर सकते हो। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, मैं लिखूंगा O S dot list directory और यहाँ पे मैं अपने डायरेक्टरी का नाम दे दूंगा वॉलपेपर्स। ये मुझे वो सारी फाइल्स का नाम बता देगा जो वॉलपेपर्स के अंदर है। सो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ जाके फिलहाल बस प्रिंट करता हूँ कि फाइल्स के अंदर क्या है, जस्ट टू शो you. इस कोड को हम रन कर रहे हैं, ये देखो एक लिस्ट बन गया जिसके अंदर तीन इमेजेस का नाम है, ये जो तीन इमेजेस है, बट मुझे कंप्लीट पाथ चाहिए। तो what I would do is I would write for I और rather for file in files, her file को एक बार उठाऊंगा मैं और मैं क्या करूंगा, मैं एक एरे बनाऊंगा, एक इमेज एरे बनाऊंगा जिसमें सारे के सारे हमारे इमेज ऑब्जेक्ट्स होंगे जो हमें लोड करने होंगे, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, एक एक करके घुसूंगा और I would write image is equal to image dot open. बिल्कुल ये सारा काम मैं लूप के अंदर कर रहा हूँ, you can see ये जो पूरा काम है ये मैं लूप के अंदर करूंगा, ठीक है। और यहाँ पे I have to provide the complete path, तो for that I would write O S dot path dot join. यहाँ पे मैं पूरा पाथ के लिए वॉलपेपर्स लिख दूंगा, कॉमा इंडिविजुअल फाइल लिख दूंगा। तो ये मुझे एक इमेज का कंप्लीट पाथ दे देगा। उसको मैंने ओपन कर लिया, अब मुझे उसको रिसाइज करना है, तो I would write resized underscore image is equal to image dot resize function को मैं कॉल करूंगा और let's say फिलहाल हम रख देते हैं इसको two hundred comma three hundred, ये मेरा रीसाइज्ड इमेज होगा। और uh, उसके बाद हम क्या करेंगे, हम एग्जैक्टली ये वाला लाइन रिपीट करेंगे, इमेज टी के फोटो इमेज वाला। So we would write image T K dot photo image और यहाँ पे I would write image और rather I I should directly pass मेरे पास जो रीसाइज्ड इमेज है, और ये जो इमेज ऑब्जेक्ट अब बन रहा है इसको मैं क्या करूंगा, इसके अंदर अपेंड कर दूंगा। So I would write image array dot append. तो जैसे ये लूप खत्म होगा, मेरे पास ये जो एरे है इसमें तीन इमेज ऑब्जेक्ट्स होंगे जिनको मैं लोड कर सकता हूं मेरे gui के ऊपर। सी हमारे पास ये रहे वो तीन P I L image objects. ये पहला इमेज का है, ये दूसरे इमेज का है एंड then तीसरे इमेज का है। अब बस मुझे क्या करना है, यहाँ पे आना है और यहाँ पे मुझे अपने इमेज को डिस्प्ले करना है। तो इमेज को डिस्प्ले करने के लिए मैं एक लेबल बनाऊंगा, let's call that image label. ये रूट के ऊपर जाके चिपकेगा और इसका जो इमेज होगा, पहली बार पहली बार जब ऐप आप स्टार्ट करोगे तो फर्स्ट इमेज को लोड करना है, तो I would write image array का जीरोथ आइटम और मैं लिखूंगा image label dot pack. Screen पे मैं उसको फिट कर दूंगा। और अब मैंने इसको रन किया, you would see this, हमारा पहला इमेज हमें दिखाई दे रहा है। ठीक है, अगर आपको ऊपर से थोड़ा गैप चाहिए तो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, आप लिखोगे पैड वाई, ऊपर से हमें चाहिए है फिफ्टीन का और नीचे से हमें चाहिए है टेन का। Let's run it one more time. ये देखो ऊपर से थोड़ा नीचे आ गया। अब बस मुझे यहाँ तक हो गया। अब इसके नीचे मुझे एक बटन ऐड करना है, तो what I will do is I would write next underscore button बोल के एक बटन बना रहा हूं मैं, जो बटन क्लास का ऑब्जेक्ट होगा रूट के ऊपर जाके बैठेगा। इसके ऊपर टेक्स्ट होगा, आ, इसके ऊपर टेक्स्ट होगा नेक्स्ट, नेक्स्ट बटन है ये। आ, इसका background colour would be white and इसका foreground colour as in font colour would be black. ठीक है, इसका width would be twenty five and height would be two and next button dot pack कर दिया सो that ये बटन हमें दिखाई दे। Let's run this code.
Let's see, ये देखो गाइस, ये रहा हमारा बटन। चाहो तो आप मैच कर सकते हो उसको। Let's make it twenty eight, just थोड़ा सा बेटर दिखने के लिए। हाँ, अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस नेक्स्ट के क्लिक पे इस तरह का फंक्शनैलिटी डेवलप करना है कि नेक्स्ट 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 इमेज आ जाए, और जैसे ही लास्ट हो और फिर आपने नेक्स्ट प्रेस किया तो फर्स्ट इमेज वापस आ जाए, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था आप बटन के क्लिक को हैंडल करने के लिए क्या करते हो, एक फंक्शन उसके साथ अटैच कर देते हो यूजिंग the command attribute. यहाँ पे मैंने लिख दिया एक फंक्शन का नाम रोटेट इमेज बोल के, ठीक है। और अब मैं ऊपर जा रहा हूं और यहां पर I am creating a function rotate image. Also मैं क्या कर रहा हूं, मैं जहां पे मैंने रूट बनाया है वहां पे मैं काउंटर बोल के एक वेरिएबल बना रहा हूं जो हमेशा ये ट्रैक रखेगा कि अभी कौन सा इमेज स्क्रीन पर है या अभी नेक्स्ट कौन सा इमेज स्क्रीन पे आएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं उस काउंटर को चेंज करूंगा, सिंस वो ग्लोबल वेरिएबल है, उसमें चेंजेस करने के लिए मुझे ग्लोबल कीवर्ड यूज करना पड़ेगा। अब मैं क्या करूंगा, आ, बहुत सिंपल है, जैसे ही फर्स्ट इमेज लोडेड है, मतलब जीरोथ इमेज लोडेड है, तो अगर इसने नेक्स्ट पे प्रेस किया तो सेकंड इमेज लोड करना है जिसका इंडेक्स पोजीशन वन है। तो जैसे ही किसी ने बटन पे क्लिक किया, I would write this code, I would write image label जिसके अंदर इमेज डिस्प्ले हो रहा है डॉट कॉन्फ़िग का इमेज को मैं चेंज कर दूंगा और मैं उसके बदले डाल दूंगा इमेज एरे का जो भी काउंटर का वैल्यू है, और काउंटर को एक से बढ़ा दूंगा सो that अब अगली बार जब नेक्स्ट प्रेस हो तो थर्ड इमेज लोड हो। Let me show you कि ये फंक्शनैलिटी काम कर रहा है कि नहीं। पहली बार काउंटर का वैल्यू वन है, आपने जैसे ही नेक्स्ट पे प्रेस किया, ये देखो अगला इमेज लोड हो गया, अगला इमेज लोड हो गया। अब जब मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ कोड फट जाएगा because मेरा लिस्ट खत्म हो चुका है। तो यहाँ पे मुझे कुछ एक मैकेनिज्म डेवलप करना पड़ेगा कि जैसे ही हम लास्ट आइटम पे पहुंच गए वापस घूम के फर्स्ट पे आ जाएं। एंड I guess आपने कोडिंग में ये सारा टेक्निक्स पढ़ा होगा, आपको कुछ करना नहीं है, यहाँ पे आपको मॉड्यूलस कर देना है लेंथ ऑफ your array से। बेसिकली आप क्या कर रहे हो, काउंटर मॉड्यूलस थ्री कर रहे हो हर बार। तो जब पहली बार बटन दबा तो काउंटर का वैल्यू वन था, वन मॉड्यूलस थ्री क्या होता है, वन, तो image number one as in second वाला इमेज लोड हो जाएगा। काउंटर को बढ़ा के टू कर दिया, तो अब टू मॉड्यूलस थ्री क्या होता है, टू ही होता है, तो फिर से थर्ड इमेज लोड हो जाएगा। फिर टू को बढ़ाया थ्री हो गया, थ्री मॉड्यूलस थ्री क्या होता है, जीरो होता है, तो फर्स्ट इमेज लोड हो गया। फिर फोर हो गया, फोर मॉड्यूलस थ्री क्या होता है, वन, तो फिर फर्स्ट इमेज लोड हो गया। ये हमारा कोड है, इसको हमने रन किया, next second image, next third image, next, ये देखो काम कर रहा है। And the best part is कि कल को अगर मैं आऊं और यहाँ पे कोई और इमेज भी डाल दूं, मान लो मैंने ये इमेज को कॉपी किया और इसके अंदर डाल दिया, सो, मेरे पास अब मेरे फोल्डर में चार इमेजेस हैं। अब मैं इस कोड को फिर से रन कर रहा हूँ। देखो सबसे पहले फ्लिपकार्ट वाला था इसलिए पहले लोड हो गया, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, वापस फर्स्ट वाला लोड हो गया। So this is a code which is flexible. आप उस उस वॉलपेपर फोल्डर में कितने भी इमेजेस डालते जाओ डालते जाओ वो सबको हैंडल कर लेगा और लास्ट पे पहुंचने के बाद ऑटोमेटिकली फर्स्ट पे आ जाएगा। वो रोटेशन वाला कोड हमने लिख दिया, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज समझ में आई। छोटा सा एप्लीकेशन है, प्यारा सा एप्लीकेशन है, बट अगर आप नया नया सीख रहे हो तो it is a good application to practice your skills. तो I would recommend एक बार वीडियो के बाद खुद से इसको बनाने की कोशिश करो, मजा आएगा, ठीक है। सो that's it. एक वीडियो और बचा इस सीरीज में जहां पे हम कैलकुलेटर बनाएंगे खुद का, ठीक है। सो, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching, bye.